जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। भारत और चीन के बीच में 9 दिसंबर को अरुणाचल प्रदेश के तवांग से 35 किलोमीटर दूर झड़प हुई थी। ये बात सभी के सामने आ चुकी है। 600 के करीब चीनी सैनिकों को वापस धकेला गया है और इस धक्का मुक्की में चीन के कई सैनिकों की हड्डियां भी टूटी हैं। ये व्यापक तौर पर बात सामने आ चुकी है। हालांकि china की तरफ से भी अब स्टेटमेंट आ गया है कि स्थितियां गंभीर जरूर हुई थी, लेकिन अब स्थिति सामान्य है। फ्लैग मार्च हुआ, सैन्य अधिकारियों के बीच में मीटिंग हुई और सभी चीज़ें स्टेबल हैं। इन सभी के बीच में असदुद्दीन ओवैसी ने सवाल उठाया है कि भाई जब ये घटना 9 दिसंबर की है और अभी एक्टिव पार्लियामेंट सेशन चल रहा है तो फिर सरकार ने इसके बारे में जानकारी आखिर क्यों नहीं दी। अब मुझे एक चीज़ समझ में ये नहीं आ रही कि अगर इनको जानकारी दे भी जाती तो ये क्या करते? क्या ये मोर्चे पर जाते चीनी सैनिकों से लड़ने के लिए? नहीं। तब इनकी आपत्ति ये होती है कि आखिर उन्होंने लड़ाई कर कैसे ली। क्या होता है, कुछ लोग होते हैं जो कि बुरे में बुरा तो देखते ही हैं, लेकिन वो अच्छे में भी बुरा ही देखते हैं। मतलब बेसिक सी बात ये होती है कि अंदर से इतना नेगेटिव होते हैं कि इनको नेगेटिविटी की बजाय कुछ दिखता ही नहीं है। ये उन लोगों में से होते हैं जो ग्लास को आधा भरा नहीं बल्कि आधा खाली मानते हैं। खैर, ओवैसी जी भी भारतीय डेमोक्रेसी के ही एक नागरिक है, तो उनको भी अपनी बात कहने का पूर्ण अधिकार है। ठीक उसी तरह जैसे इन्होंने कहा था कि भाई उनको हिजाब वाली लड़की भारत की प्रधानमंत्री बनते हुए देखना चाहते हैं, लेकिन खुद की पार्टी में कभी किसी महिला को इतनी बड़े ओहदे तक उन्होंने पहुंचने नहीं दिया। दोगलापंथी की बातें हैं, बाद में करेंगे। लेकिन अब इस पूरे मामले पर लेकर अमित शाह ने नाराजगी जताई है, जिस तरीके से विपक्ष ने अपनी बात को रखा है, क्योंकि विपक्ष ने बालाकोट के टाइम पे भी जिस तरह की बातें कही थी, पाकिस्तान ने उन सभी बातों का उपयोग किया था अपने डायलॉगबाजी में। इसी के साथ साथ राजनाथ सिंह ने बड़े व्यापक तौर पर जवाब दिया है सधे हुए शब्दों में। जरा जान लेते हैं क्या कुछ कहना है सरकार का इस पूरे मुद्दे को लेकर, क्योंकि यहाँ पर मोदी सरकार के कमजोर होने का लगातार आरोप लगाया जा रहा है विपक्ष के द्वारा। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने अरुणाचल प्रदेश में भारत और चीन की सेनाओं के बीच हुए संघर्ष को लेकर संसद में बयान दिया। उन्होंने बताया कि यह घटना शुक्रवार 9 दिसंबर को हुई। उन्होंने बताया कि उस दिन चीन की फौज ने तवांग सेक्टर के यांगसे क्षेत्र में सीमा पर अतिक्रमण करके यथास्थिति को एकतरफा रूप से बदलने का प्रयास किया। भारत की सेना ने चीन की इस करतूत पर दृढ़ता से सामना किया। केंद्रीय रक्षा मंत्री ने आगे जानकारी देते हुए कहा कि भारत चीन की सेनाओं के बीच हुए संघर्ष के दौरान हाथापाई हुई और भारतीय सेना ने पूरी बहादुरी से पीएलए को हमारे क्षेत्र में अतिक्रमण करने से रोक दिया। भारतीय सेना ने पीएलए को मजबूर कर दिया कि वो वापस अपने पोस्ट पर लौट जाएं। उन्होंने ये भी जानकारी दी कि दोनों तरफ के कुछ सैनिकों को चोटें भी आई। भारत सरकार की तरफ से उन्होंने स्पष्ट किया कि इस संघर्ष में ना तो हमारे किसी सैनिक की मृत्यु हुई है और ना ही कोई गंभीर रूप से घायल हुआ है। उन्होंने बताया कि भारतीय सैन्य कमांडरों के त्वरित हस्तक्षेप के कारण पीएलए के सैनिक वापस अपनी जगह पर चले गए। घटना के बाद क्षेत्र के एरिया कमांडर ने 11 दिसंबर 2022 को अपनी चीनी समकक्षों के साथ स्थापित व्यवस्था के तहत एक फ्लैग मीटिंग करी, जिसमें इस घटना पर चर्चा हुई। चीनी पक्ष को मना किया गया कि वो उस तरह की हरकतें ना करें। उन्हें सीमा पर शांति बनाए रखने के लिए भी कहा गया। चीन के साथ कूटनीतिक स्तर पर भी इस मुद्दे को उठाया गया है।
केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सदन को आश्वस्त किया कि हमारी सेनाएं हमारी भौमिक अखंडता को सुरक्षित रखने के लिए पूर्ण रूप से प्रतिबद्ध है और इसके खिलाफ किसी भी प्रयास को रोकने के लिए हमेशा तत्पर है। उन्होंने विश्वास जताया कि सदन हमारी सेनाओं की वीरता और साहस को एक स्वर से समर्थन देगा। उनके बयान पर सार यह है कि दोनों तरफ के सैनिक चोटिल हुए हैं, कोई भी भारतीय सैनिक गंभीर रूप से घायल नहीं हुआ और चीनी वापस लौट चुके हैं। लेकिन केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने संसद में भारत चीन के बीच झड़प के मुद्दे को लेकर विपक्ष की तरफ से हंगामे पर नाराजगी जाहिर करी। उन्होंने कहा कि लोकसभा में आज विपक्ष ने प्रश्नकाल नहीं चलने दिया, मैं इस कृत्य की निंदा करता हूं। उन्होंने इस पूरे हंगामे के लिए कांग्रेस पर निशाना साधा। साथ ही कांग्रेस के चीन से संबंध होने का आरोप लगाते हुए राजीव गांधी फाउंडेशन पर भी टिप्पणी करी। इससे पहले संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने साफ कहा था कि रक्षा मंत्री संसद में भारत चीन की सेना के बीच हुई झड़प पर बयान देंगे, फिर भी संसद को बाधित किया गया। इसी पर अमित शाह ने कहा कि चीन पर कांग्रेस का दोहरा रवैया रहा है। भारतीय सैनिकों ने कुछ ही देर में चीनी सैनिकों को खदेड़ दिया था। भारत की एक इंच जमीन पर भी कब्जा नहीं हुआ है। शाह ने कांग्रेस पर हमला बोलते हुए कहा, नेहरू जी के चीन प्रेम के चलते भारत की सुरक्षा परिषद में सदस्यता बलि चढ़ी थी। बासठ में चीन ने हजारों हेक्टेयर भूमि हड़प ली। उन्होंने कांग्रेस पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि कांग्रेस को चीन से मोटी रकम मिलती, राजीव गांधी फाउंडेशन को चीन से पैसे मिले। गृहमंत्री ने कहा कि प्रश्नकाल की सूची में प्रश्न संख्या पांच देखने के बाद मुझे उनकी चिंता समझ में आई। सवाल राजीव गांधी फाउंडेशन के विदेशी योगदान विनियम अधिनियम एफ सी आर ए लाइसेंस को रद्द करने के संबंध में था। अगर वह अनुमति देते तो मैं संसद में जवाब देता कि राजीव गांधी फाउंडेशन को दो हज़ार पाँच सात के वित्तीय काल में दौरान चीनी दूतावासों से करीब सवा करोड़ का अनुदान मिला, जो एफ सी आर ए के अनुसार उचित नहीं था। इसलिए गृह मंत्रालय ने कानूनी प्रक्रिया का पालन करते हुए इसका पंजीयन रद्द कर दिया। ये मामला अब काफी बढ़ चला है। इस मामले में काफी लोग अपनी बातें ऑलरेडी कह चुके हैं। ऐसे में सबसे बड़ी बात यही है कि भारतीय सैनिकों ने जो बहादुरी दिखाई है उसका यहाँ पर सम्मान किया जाए, ना कि उनके ऊपर इस प्रकार के आरोप लगाए जाएं या फिर किसी भी प्रकार से भारत की संप्रभुता को छेड़ने वाले चीन के बारे में ऐसी बातें कही जाएं। असदुद्दीन ओवैसी ने दरअसल तवांग इलाके में हुई झड़प के मामले में सरकार को घेरते हुए सवाल किया था। उन्होंने कहा कि भारत चीन सैनिकों के बीच झड़प नौ दिसंबर को हुई। इस दौरान पार्लियामेंट चल रहा है तो सरकार ने इसकी जानकारी उस दिन क्यों नहीं दी? हमें तीन दिन बाद मीडिया बता रहा है कि हमारे बहादुर सैनिक घायल हुए हैं। मुझे देश की आर्मी में पूरा भरोसा है, लेकिन देश में एक कमजोर लीडरशिप है। मोदी सरकार चीन का नाम लेने से हमेशा घबराती रही। तो ऐसे में सीधी बात यही है कि ओवैसी जी ने जो यहाँ पर बात कही है कि हमको भैया पहले क्यों नहीं बताया, तो मेरी बात बस वही है पूछने वाली कि अगर इनको पहले बता भी दिया जाता तो ये क्या करते, सीमा पे जाते? नहीं। आप भी अच्छे से जानते हैं और मैं भी अच्छे से जानता हूँ कि अगर इनको पहले बता दिया जाता तब भी ये किसी ना किसी तरीके से कोई ना कोई सवाल ही खड़ा करते। इनके लिए तो भैया मतलब यह है कि अगर दाल चावल पक गया है तो क्यों पक गया है, और नहीं पका तो, तो ये बोलते ही कि क्यों नहीं पका है। आपका इस बारे में क्या कहना है comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।